प्रश्न नंबर ग्यारह है, दो संख्याओं के महत्तम समापवर्तक एचसीएफ और एलसीएम का योगफल और अंतर पाँच सौ बानवे और पाँच सौ अठारह है। मतलब एचसीएफ और एलसीएम का योगफल, मतलब अगर उनको जोड़ेंगे एचसीएफ और एलसीएम पर, एचसीएफ प्लस एलसीएम को अगर जोड़ते हैं तो आता है पाँच सौ बानवे, और अगर एचसीएफ और एलसीएम का अगर अंतर अगर बताएं तो वो होता है पाँच सौ अठारह। तो हमको पहली संख्या दी गई है, दूसरी संख्या पूछ रहा है। इसका फॉर्मूला होता है first number into second number equal to HCF into LCM. लेकिन हमको अभी एचसीएफ और एलसीएम के बारे में कुछ भी क्लियरिटी नहीं है, हम लोग इससे ही निकालेंगे। हम लोग ऐड कर लेंगे, पहले ऐड करेंगे तो यहाँ पे आएगा एचसीएफ और एचसीएफ आएगा टू एचसीएफ, और यहाँ प्लस माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा, इक्वल टू पाँच और आठ और दो दस, और यहाँ नौ एक दस ग्यारह, और पाँच और दस और एक ग्यारह, ग्यारह सौ दस, और एचसीएफ की वैल्यू आएगी डिवाइड बाय टू, टू फाइव जा टेन, वन फाइव जा टेन, फाइव, पाँच सौ पचपन हमारा एचसीएफ आया। अब हमने एचसीएफ निकाल दिया, अब एलसीएम कैसे निकलेगा? एलसीएम हम लोग इससे निकालेंगे, मतलब कि एलसीएम निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, HCF plus LCM equal to पाँच सौ बानवे था, हम लोग एचसीएफ की वैल्यू पुट कर देंगे पाँच सौ पचपन, पाँच सौ पचपन plus LCM equal to पाँच सौ बानवे, तो एलसीएम कितना आया, एलसीएम इक्वल टू ये उधर जाके क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, तो five ninety two minus five fifty five thirty seven, कितना आया बेटा, थर्टी सेवन हमारा एलसीएम आया। अब हम लोग को फॉर्मूले में पुट करना है, first number into second number equal to HCF into LCM. यहाँ पे हमने फर्स्ट नंबर दिया हुआ है एक सौ ग्यारह into second number equal to HCF की वैल्यू हम फाइव फिफ्टी फाइव निकाले हैं और एलसीएम की वैल्यू थर्टी सेवन, ठीक है। अब ये सेकंड नंबर को पता करना है, तो second number equal to five fifty five into thirty seven upon एक सौ ग्यारह वन जा, यहाँ आया फाइव जा, एक सौ ग्यारह फाइव जा पाँच सौ पचपन, थर्टी सेवन फाइव जा, थर्टी फाइव जा वन फिफ्टी और वन फिफ्टी और थर्टी फाइव वन एटी फाइव हमारा आंसर है। अगले क्वेश्चन प्रश्न नंबर बारहवें पे चलते हैं। प्रश्न नंबर बारहवां क्या कह रहा है, एक निर्माता रुपया बहत्तर प्रति ढाई सौ ग्राम, मतलब एक निर्माता है जो बहत्तर रुपया प्रति ढाई सौ ग्राम एवं अस्सी रुपया प्रति ढाई सौ ग्राम मूल्य की चाय की दो किस्मों को, मतलब वो दो किस्में ले रहा है चाय की और एक नई किस्म बना रहा है। मतलब एक किस्म जो है बहत्तर रुपये किलो वाली है ढाई सौ ग्राम की और एक अस्सी रुपया ढाई सौ ग्राम की है। दो किस्मों को पाँच इस टू तीन के अनुपात में मिलाता है, मतलब वो पांच हिस्सा बहत्तर वाले का ले रहा है, ठीक है, मतलब वो ढाई सौ ग्राम बहत्तर का वो पांच हिस्सा ले रहा है, ठीक है, और जोड़ रहा है मतलब मिला रहा है, अस्सी का तीन हिस्सा ले रहा है, तो अस्सी का तीन हिस्सा, ठीक है। तो टोटल इसका जो मल्टीप्लाई करके आंसर देखेंगे, बहत्तर गुणे पाँच, सत्तर गुणे पाँच, साढ़े तीन सौ, तीन सौ साठ प्लस अस्सी टिया दो सौ चालीस, मतलब छः सौ रुपया का वो माल तैयार कर रहा है, ठीक है। अब वो छः सौ रुपया का माल तैयार कर रहा है, अब आठ, अ, मतलब उसने छः सौ रुपये का माल तैयार किया, तो छः सौ को हम लोग आठ से डिवाइड करेंगे। क्यों आठ से डिवाइड करेंगे? उसने आठ हिस्से बना के बनाया है, डिवाइड किया, एट वन जा एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, फोर एट फाइव जा, तो पचहत्तर रुपया की वो ढाई सौ ग्राम उसकी चाय पड़ी, मतलब लागत मूल्य उसका पचहत्तर रुपया पड़ा जो उसने नई किस्म बनाई है, मतलब सबको मिश्रण करने के बाद उसका सेवेंटी फाइव रुपया ढाई सौ ग्राम की उसको पड़ी जो उसकी लागत मूल्य है, मतलब ये हो गया सेवेंटी फाइव रुपया, सेवेंटी फाइव रुपीज हमारे सीपी हो गई ढाई सौ ग्राम चाय की, ठीक है बेटा। जब उसने मिलाया, मिलावट की, अब क्या कह रहा है, उसने चौरासी रुपये प्रति ढाई सौ ग्राम में बेचा, मतलब उसने जो चाय बेची चौरासी में थी, पड़ा सेवेंटी फाइव का, तो उसको प्रॉफिट कितना हुआ बेटा, प्रॉफिट उसको कितना हुआ, नाइन रुपीस का हुआ। कितने रुपीस का प्रॉफिट हुआ, नाइन, क्योंकि उसने बेचा कितने में, eighty four minus seventy five, इतने में बेचा और इतने में उसकी पड़ी थी ढाई सौ ग्राम, नौ रुपए का लाभ हुआ। अब हमको पूछ रहा है प्रॉफिट परसेंट, प्रॉफिट परसेंट का फॉर्मूला क्या होता है बेटा, profit percent equal to profit upon CP into hundred. तो यहाँ पे हम लोग प्रॉफिट नौ रुपये का हो रहा है उसको एक ढाई सौ ग्राम पे, सीपी पचहत्तर रुपया थी, ढाई सौ ग्राम का लागत जो लगा इंटू हंड्रेड, थ्री जा ट्वेंटी फाइव, थ्री जा ट्वेंटी फाइव, फोर जा थ्री वन जा थ्री थ्री जा थ्री फोर जा ट्वेल्व परसेंट उसका प्रॉफिट निकला है। जब भी ऐसे क्वेश्चन आए तो आप लोग सबसे पहले ये करिए कि आपका अनुपात कितने में बांट रहा के बना रहा है, मतलब पांच हिस्से का शुरुआती ले रहा था उसको मल्टीप्लाई किया, मतलब छह सौ रुपये बने आठ हिस्सों का, आठ हिस्से हुए जिसके छह सौ रुपया बना, तो एक ढाई सौ ग्राम कितने का बनेगा, पचहत्तर रुपये का पड़ा, और उसके बाद फिर चौरासी में बेचा, नौ रुपये का प्रॉफिट, और फिर प्रॉफिट परसेंट में लगा के आंसर आ जाएगा। प्रश्न नंबर तेरह पे चलते हैं। प्रश्न नंबर तेरह क्या है, एक मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात तीन इस टू टू है, मतलब एक मिश्रण है, ठीक है, और इसके एक मिश्रण है, ठीक है, इसके अंदर थ्री इस टू टू में दूध और पानी का अनुपात है, मतलब ये थ्री मिल्क है और टू वाटर है। ठीक है, यही तो कह रहा है क्वेश्चन। अगर मिश्रण में चार लीटर पानी मिला दिया जाए तो दूध और पानी का परिमाण समान हो जाता है। ठीक है, पहले तो क्या किया जाएगा, इसको हम लोग थ्री एक्स मान लेंगे इस टू टू एक्स। ठीक है बेटा, अब क्या कह रहा है कि दूध का ये थ्री एक्स है और अगर इस मिश्रण में अगर चार लीटर पानी मिला दिया जाए, मतलब टू एक्स में और चार लीटर पानी मिला दिया जाता है, ठीक है, तो ये दोनों बराबर हो जाते हैं, मिल्क का मिश्रण बराबर वाटर हो जाता है, यानी कि थ्री एक्स बराबर टू एक्स प्लस चार। ठीक है बेटा, उस मिश्रण में दूध का परिमाण क्या होगा, तो उस मिश्रण में दूध का परिणाम क्या, परिमाण क्या होगा, ये उधर जाएगा, x बराबर फोर, x की वैल्यू आ गई फोर। अब यहाँ पे हम लोग दूध का परिमाण पूछ रहा है, तो मिल्क कितना था, रेशियो थ्री एक्स, यहाँ पे x की वैल्यू डालेंगे थ्री इंटू फोर, यानी कि ट्वेल्व लीटर आंसर है। अगले क्वेश्चन
चलते हैं प्रश्न नंबर फोर्टीन क्या कह रहा है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। 420 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी 80 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चल रही है, तो वह 180 मीटर लंबे पुल को कितनी देर में पार करेगी। सबसे पहले बात, ऐसे क्वेश्चंस में आप हमेशा याद रखिए, क्वेश्चंस में आपको डिस्टेंस जब पता करना होगा तो आप हमेशा क्या करिए, रेलगाड़ी को, रेलगाड़ी की लंबाई आप जोड़ लीजिए और प्लेटफॉर्म या फिर खंबे की लंबाई को जोड़ लीजिए, प्लस यहाँ पे लंबे पुल, पुल की लंबाई को जोड़ लीजिए या फिर प्लेटफॉर्म की लंबाई को जोड़ लीजिए। हमेशा ऐसे क्वेश्चंस पे ये कीजिए डिस्टेंस निकालने के लिए। तो यहाँ पे कितना है डिस्टेंस, कितना हो जाएगा, डिस्टेंस आपका बनेगा 420 मीटर रेलगाड़ी है प्लस 180 मीटर पुल है, यानी कि टोटल डिस्टेंस आपका 600 मीटर हो गया। अब स्पीड कितनी दी है, स्पीड दी गई है 80 किलोमीटर पर आवर को। अब इसको बदलो आप मीटर पर सेकंड में बदलो, तो इसको अगर मीटर पर सेकंड में बदलेंगे तो इंटू पाँच बटा अट्ठारह करेंगे। ठीक है बेटा, अब हम लोग क्या करेंगे, अस्सी इंटू पाँच चार सौ बटा अट्ठारह। अब ये हमारी स्पीड आ गई। अब हमको क्या पता करना है, टाइम पता करना है, टाइम पता करना है। फॉर्मूला क्या होता है, speed equal to distance upon time, और टाइम उधर चला गया तो यहाँ पे क्या हो गया, time equal to distance upon speed. Distance हमारा कितना आया है, 600 मीटर। और स्पीड कितनी है, 400 इंटू अट्ठारह। अब ये नीचे 18 था तो ये ऊपर चला गया है, दो जीरो से दो जीरो कट गया, थ्री जा टू जा टू वन जा टू नाइन जा थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन सेकेंड्स हमारा आंसर है। जब भी ऐसे क्वेश्चन है बेटा, बहुत इजी क्वेश्चंस होते हैं। आप लोग सबसे पहले डिस्टेंस को पता करने के लिए रेलगाड़ी और पुल की लंबाई को जोड़ लीजिए। ये बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है और बहुत इजी होते हैं, अक्सर पूछे जाते हैं। अगले प्रश्न पे चलते हैं, प्रश्न नंबर पंद्रहवें पे। प्रश्न नंबर पंद्रह क्या कह रहा है, किसी कमरे की चार दीवारों का क्षेत्रफल 128 वर्ग मीटर है, लंबाई तथा चौड़ाई बराबर है एवं ऊंचाई चार मीटर है, तो कमरे के फर्श का क्षेत्रफल पूछ रहा है। मतलब लंबाई चौड़ाई सब बराबर दे दी है, ऊंचाई चार मीटर है और कमरे का एरिया पूछ रहा है, और चार दीवारों का क्षेत्रफल 128 है। मतलब कि हमको पहले पता करना होगा गिवन क्या है, एरिया ऑफ वन वॉल हमको पता करना पड़ेगा, क्योंकि एरिया ऑफ फोर वॉल 128 है, डिवाइड बाय चार कर लेंगे तो एरिया ऑफ वन वॉल आएगा 32। ये आया एक वॉल का area, area of one wall. अब लेंथ इक्वल टू ब्रेथ है, ठीक है, तो area of one wall equal to length into height, क्योंकि लेंथ हम पता करेंगे, यानी कि 32 equal to length into 4, क्योंकि हाइट 4 दी गई है, तो लेंथ की वैल्यू आ गई 8, ठीक है, 8 मीटर स्क्वायर, मीटर स्क्वायर। अब क्या करेंगे, लेंथ और ब्रेथ बराबर दी गई है और हमको क्या पूछ रहा है कि फर्श का क्षेत्रफल क्या होगा, तो फर्श का क्षेत्रफल बराबर लेंथ इंटू ब्रेथ, ये दोनों बराबर है, यानी कि आठ गुणे आठ यानी कि चौंसठ मीटर स्क्वायर हमारा आंसर होगा।